दोस्तों ये रेन लिली कितनी ही सुन्दर लग रही है तो ये मौसम है रेन लिली का तो ये रेन लिली को आप अपने गार्डन में जरूर इस रेनी शीजन पर शेयर करें और देखें कि ये किस तरह से मैंने ओनलाइन मंगाए हैं तो चलिए मैं आपसे शेयर करती हूँ कि हलो फ्रेंड मेरे एक खा मेहर काड़न से आपका स्वागत करती हूं दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग जैसे कि दोस्तों आपको पता है कि रेनी सीजन चल रहा है तो मैंने भी एमेजों से रेन लेली के बल्ब मंगा हैं जो कि मैंने आउन-लाइन एमेजों से पर्चेस किये ह पर हमारे यहां बल्ब नहीं मिलते हैं तो मैं इसको ह्य में मंगाती हूं तो यह बल्ब को मैंने मंगा लिये तो चली आपको दिखा क्टी हूं जो और यह पर मेरे मेरी इस तरह हैं और यह जिबाद करें परको सारा रेट प्राइज एड्रेस सब कुछ होता है तो इसमें भी आप रेट देख सकते हैं यहां पर है टू फिप्टी फॉर्टी नाइन लिखा हुआ है तो यह मुझे टू फॉर्टी नाइन के मिले हैं तो इस तरह से मैं देखूंगे आपको दिखाती हूँ किस तरह बल्ब हैं यह देखिये ऐग कि बल्ब तो सब ठीक हैं पर कुछ बल्ब मुझे बहुत ही छोटे दिख रहे हैं और मैं खोल के आपको बताती हूँ कि बल्ब दोस्तों यह हाइबरेट ए मेरे पास ऑलरेडी तीन कलर के वल्ब हैं तो मैं तीन कलर के हैं लेकिन हाइब्रेट बल्ब मुझे चाहिए थे जो कि और भी डिफरेंट डिफरेंट कलर के होते हैं तो इस आसा में मैंने मंगाए हैं कि यह हाइब्रेट ब्राइटी होंगे और उसमें लिखा भी था कि हाइब्रेट ब्राइटी के हैं यह तो दोस्तों यह मैंने मं तो अभी देखते हैं, जब फूल खिलेंगे तभी न पता चलेगा कि किस तरह के गलर आए हैं, तो यह देखिए, कुछ बल्व तो दोस्तों बहुत इच्छे हैं पर ठैंक गॉड को कोई भी बल्व खराब नहीं है, यह देखिए, इस बल्व में तो बहुत इच्छे से फ्ला अनमिचूर बल्ब भेजे हुए हैं और मुझे तो ऐसा लगता है कि अगर आपको सौप दुकान पे मिल जाए नरसरे पे मिल जाए तो आप कभी भी ओनलाइन ना ले पर किसी-किसी की मजबूरी होती है कि ओनलाइन ही लेना पड़ता है क्योंकि अगर आपको कलेक्शन है या स लॉक है तो आपको अपने याँ पे ओनलाइन ही लेने पड़ते हैं तो दोस्तों यह देखिए कुछ वल्ब तो बहुत अच्छे हैं पांच छे बल्ब जो बहुत ही अच्छे से आये हैं बड़े बड़े हैं यह देखिए यह भी बड़ा है और ठीक है बिलकुल अच्छा लग रहा है पर यह दोस्तों मुझे 20 वल्ब मिले हैं और 20 वल्ब में पांच यह चヶ다면 जो यह जो मिचयु और हैं रेन लिली के बल्ब से ही दोस्तों बहुत होती हैं और यह मल्टिप्लाय होते हैं साल भर यह आपके गार्डन में बनी रहते हैं यह कुछ बहुत ही छोटे और गिंती के 20 बल्ब लिखेते और उनने 20 ही बेज़े हैं पर ये खराब नहीं है लेकिन इस साल तो नहीं फूलेंगे क्योंकि जो बल्ब छोटे होते हैं वो फूल नहीं देते हैं और मिचूर बल्ब ही फूल देते हैं तो बहुत ही अच्छा है ठीक है 200 रुपए में मुझे कोई फरक ही नहीं है कि दोस्तो कम जादा लेकिन दोस्तो क्या है विराइटी ठकी हो जाती है तो 6 बल्ब हैं ये 6 बल्ब जो हैं वो बहुत अच्छे हैं मिचूर हैं और बाकी के दोस्तो 14 बल्ब जो हैं वो अनमिचूर हैं पर दोस्तो खराब कोई भी तो इस साल नहीं अगले साल ये फूल देंगे तो आप लोग भी अगर चाहों तो मैं इसकी लिंक दे दूँगी आप मंगा सकते हैं तो और इसको जब मैं लगाऊंगी अभी लगाऊंगी थोड़ी देर में तो मैं आपको वीडियो बताती हूं कि मैं इसको किस तरह से और दोस्तो इसमें मैं थोड़ा सा fungicide डाल दूंगी क्योंकि दोस्तो ये सफर से आए हैं कोई fungus ना लग जाए पनी में रहे हैं पॉली बैग में रहे हैं तो इनको थोड़ी देर मैं रखूंगी और दोस्तो मैंने ली है 60% rate ली है और दोस्तो इसमें 40% garden soil ली है और 20% इसमें खाद मिलाई है दोस्तो रेट की मातरा अच्छी करनी है 60% ली है मैंने रेट की मातरा कभी भी बल्ब वाले प्लांटों में रेट की मातरा अच्छे से अच्छे आपको मिलानी है और मिट्टी कम मिलानी है रेट जादा मिलानी है और उससे आपके बल्ब कभी भी खराब नह ही होंगे और यह जो बल्ब हैं आपको लगा देने हैं मैंने एक बास्केट ली है और मैंने जो मिच्छ और बल्ब हैं वो एक एक बास्केट में लगाए हैं जो कि फूल दे देंगी जल्दी से और जो अनमिच्छ और बल्ब हैं वो दूसरी जगह लगाऊंगी पांचों-च् नहीं तो वो सड जाएंगे ओवर वाटर क्योंकि इनके ऊपर का अंकुरित ऊपर आएगा तो उस अंकुरन को नहीं दबाना है और इस तरह से लगाना है और छोटे वाले मैं इस पॉर्ट में लगा दूँगी सारे एक साथी लगा दूँगी क्योंकि दोस्तों बहुत सारे ब अपने गार्डन के लिए रेन लिली मंगा सकते हैं कुछ बल बच्चे हैं तो मैं उनको अलगी लगा दूँगी तो आपको अगर मेरी छोटी शी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और गार्डन महर गार्डन पर जो भी प्रॉब्लम है वो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं डाल सकते हैं तो इनको मैं बार में लगा दूँगी और थोड़ा थोड़ा फंजी साइड वाला पानी डाल दूँगी तो इस तरह से रेन लिली एक बहुत अच्छा पौधा होता है और बहुत सुन्दर रखते हैं वारिश में इसके फूल ब मेले चाननों